आज मैं शेयर कर रही हूँ मैंगो दाल की रेसिपी मैंगो दाल एक आंध्रा रेसिपी है इसे बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडियेंट्स चाहिए वो हैं तूर दाल या अरहर दाल एक कप हल्दी पाउडर आधा चम्मच इसे हम एक चौथाई चम्मच करके दो हिस्सों मे यूज करेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें पच्छा आम एक मीडियम साइज का तेल एक बड़ा चम्मच सर्सों दाना आधा चम्मच जीरा एक चम्मच हींग एक चुटकी प्याज एक मीडियम बारी कटा हुआ हरी मिर्च दो बीच से कटे हुए करी पत्ता साथ से आठ लाल मिर्च पाउडर आधा चम्मच और शुगर ऑप्शनल है अगर आम डालने से दाल आपको बहुत ज्यादा खटा लगता है तो उसे बैलन्स करने के लिए शुगर यूज कर सकते हैं यहां पर मैंने शुगर यूज नहीं किया है और पानी अपनी ज़रत के ह इसमें डाल देंगे यहां पर मैंने एक कप दाल यूज की है तो मैंने धाई कप पानी यूज किया है अब हम इसमें डालते हैं हल्दी पाउडर और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंस में हम डाल लेंगे और आप प्रेशर कुकर को बंद करके हम दाल को तब तक पकने द लेते हैं इसी बीच हम डाल के लिए तड़का तयार कर लेते हैं तड़का बनाने के लिए हमें कड़ाई में पहले तेल गरम करते हैं तेल को हम मीडियम गरम कर लेते हैं तेल जब मीडियम गरम हो जाता है तब हम इसमें डालते हैं सरसोंदाना और जीरा मसालों को हम कैकल हो डलें देते हैं मैं इसमें डालते हैं ही और बारीक कटा हुआ प्याज को हमें हलका गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइब करना है व्यास को हम बीच वीच में प्र अर्ड़ करेंगे और ध्लेंग को हम मिढियम रखेंगे अब एक मिनट बाद आप देखें ये प्यास किनारों से हलका हलका सा गोल्डन होने लगा है अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउदर साथ ही इसमें करी लीफ्स डाल देंगे करी लीफ्स ऑप्शनल है अगर आप करी लीफ्स का टेस्ट पसंद नहीं करते हैं तो ना डालें इसमें अब हम इसमें डालते हैं कटी हुई हरी मिर्च मसाले को हम बीच बीच में स्टर करते रहते हैं जिससे की मसाला कड़ाई में चिपते नहीं और जले नहीं इसलिए हमें बार्बा स्टर करना है अब हम इसमें डालते हैं कच्चे आम की पीसिद आम को हामलबबग एक मिनट तक इस तरह से तेल में फ्राइ होने लेते हैं आम को हमें सौफट हमें तर पक्ने देना है। आम जब पक्ने लगता है तब हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। अब इसे हम पानी में उबाल आने तर पक्ने देते हैं। इसी बीच हम अपनी दाल चेक कर लेते हैं, दाल पक चुकी है और मशी है जो की perfect है और अब इसे हम आम के साथ में मिला लेते हैं अब हम low flames पर दाल को पकने देते हैं जब तक की दाल इसमें अच्छी तरह से मिल जाए और अच्छी consistency इसमें आ जाए consistency आप अपने हिसाब से रख सकते हैं चाही तो ज्यादा पानी भी डाल सकते हैं यहाँ पर मैंने दाल को थोड़ा सा ठिक रखा है लगबग 5-7 मिनिट तक हम इसे पकने देते हैं और अब दाल अच्छी तरह से उबल तुकी है डाल अब बिलकुल तयार है इसे हम बारी कटे हुई धरे दनिये से गार्निश करके सर्व कर सकते हैं थैंक्स अलोट